हेलो फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में चार्ज के बारे में पढ़ा था कि चार्ज क्या होता है, और जब मैंने चार्ज पढ़ाया था तब मैंने ये आपको ये भी बताया था कि नेक्स्ट लेक्चर में मैं current पढ़ाऊँगी, और चार current पढ़ने के लिए हमें चार्ज पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कंसेप्ट्स ऑफ current. Current के कंसेप्ट्स क्या होते हैं। Current क्या होता है? Rate of flow of charge होता है। Rate of flow of charge is called current. अब I is equals to Q upon T है, ये फॉर्मूला होता है current का। Current को हम कैपिटल I से या स्मॉल आई से दोनों से डिनोट कर सकते हैं। ये हमारा सिंबल है, हम किसी से भी डिनोट कर सकते हैं। अगर हम current की इस फॉर्मूले के बेस पे हम बात करें तो जो चार्ज पर सेकंड किसी भी कंडक्टर में फ्लो होगा उसे हम बोलेंगे current. चार्ज कितने टाइम में कितना चार्ज फ्लो हो रहा है किसी कंडक्टर में, उसे हम बोलते हैं current. दोस्तों, आप किसी भी फॉर्मूले से कोई सी भी डेरिवे, किसी भी फॉर्मूले से आप कोई सी भी टर्म को डिफाइन कर सकते हैं। मैं डिफाइन करने का तरीका बताती हूँ। जैसे हमारे, हमें पता है फॉर्मूला हमारे पास है I is equals to Q upon T। हमें पता है current का ये फॉर्मूला है। अब हमारे पास कोई एग्जाम में डेफिनेशन आ गई है और हमें इसे डिफाइन करना है। हमें पता है Q होता है चार्ज, T होता है हमारे पास टाइम, तो हम इसे कैसे कर सकते हैं? देखो, हमें पता है current किसी भी कंडक्टर में फ्लो होगा, मतलब कंडक्टिंग मटेरियल होगा तभी फ्लो होगा। तो कितना चार्ज कितने टाइम में कंडक्टर में फ्लो होता है उसे हम बोलते हैं current. तो दोस्तों, ऐसे फॉर्मूलों, फॉर्मूले से हम डेफिनेशन भी बना सकते हैं। अब इसके बाद जो current होता है वो हमारा मेज़र होता है एम्पियर से, अमीटर से। हम अमीटर एक इंस्ट्रूमेंट होता है, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, जिससे कि हम current बनाते हैं। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या होती है इस अमीटर की, जो इसका पॉजिटिव टर्मिनल हो वो पॉजिटिव टर्मिनल सोर्स के पॉजिटिव टर्मिनल से ही कनेक्ट हो। ऐसा ना हो कि इसका निगेटिव टर्मिनल ले लिया अमीटर का और सोर्स का पॉजिटिव टर्मिनल ले लिया, तो ये रीडिंग गलत हो जाएगी। मतलब अमीटर का पॉजिटिव टर्मिनल और सोर्स का पॉजिटिव टर्मिनल होना चाहिए और अमीटर का निगेटिव टर्मिनल और सोर्स का निगेटिव टर्मिनल होना चाहिए, तभी हमारा मेजरमेंट सही आएगा। अब हम बात करते हैं यूनिट की, कि current की यूनिट क्या होती है। देखो दोस्तों, मैं इस वीडियो के माध्यम से तुम्हें यूनिट्स भी ड्राइव करना सिखाती हूँ कि कैसे करते हैं। हमें पता है I is equals to Q upon T होता है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, Q होता है चार्ज और चार्ज की यूनिट होती है हमारे पास कोलाम।
तो चार्ज की यूनिट लिख दी कॉलम और टी क्या है? टाइम, जो हमारा सेकंड में मेज़र होता है। तो current की यूनिट क्या हुई? कॉलम पर सेकंड। माइनस वन का मतलब है पर सेकंड। जो भी पावर में माइनस की टर्म होती है उसे हम पर में लेते हैं, डिवाइड में लेते हैं, उसे बोलते हैं सेकंड। अब इतनी बड़ी इतनी बड़ी टर्म की जगह हमें एक छोटी टर्म ली जिसे हम बोलते हैं एम्पियर। तो हमारी current की यूनिट क्या हो गई? कॉलम पर सेकंड, और उसे हम बोलते हैं एम्पियर। ये एम्पियर हमारे फ्रेंड्स के साइंटिस्ट फिजिस्ट थे जिनका नाम था एंडरे एम्पियर। उनके नाम पर उन्हें रिवार्ड और इनके उनके ऑनर में हमने ये यूनिट रखी है। अब अगर तुमसे पूछा जाए कि एक एम्पियर क्या होता है, एक एम्पियर कैसे आएगा? एक कॉलम आना चाहिए और एक सेकंड आना चाहिए। तो अगर डेरी तुमसे डेफिनेशन पूछी जाए कि एक एम्पियर समझाइए, तो हम कैसे समझा सकते हैं? किसी भी कंडक्टर में जब एक कॉलम चार्ज फ्लो करेगा एक सेकंड में, तो उसे हम बोलेंगे वन एम्पियर। ठीक है। अब एम्पियर एम्पियर को हम लोग स्मॉलर क्वांटिटीज़ में लिख सकते हैं, जैसे चार्ज का भी लिख सकते थे, जैसे मिली एम्पियर, इसका सिंबल क्या होगा? मिली एम्पियर और माइक्रो एम्पियर। देखिए मिली का मतलब क्या हो गया? Ten to the power minus three, micro का मतलब हो गया ten to the power minus six. तो एक एम्पियर क्या हो, एक मिली एम्पियर, एक, एक मिली एम्पियर क्या हो सकता है? Ten to the power minus six ampere. और एक माइक्रो एम्पियर क्या हो सकता है? Ten to the power minus six ampere. ये दोनों जब हमारी स्मॉलर क्वांटिटीज़ होती हैं तो हम current को ऐसे लिख सकते हैं। इसके बाद हम हम बात करते हैं कि current कैसे फ्लो होता है, current फ्लो कैसे होता है। अगर हम मेटल्स की बात करें तो मेटल्स में current कैसे फ्लो होता है? जब उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू हमारा मेटल्स में current फ्लो होता है। इलेक्ट्रोड्स, इलेक्ट्रोलाइट्स, जो हमारी बैटरी होती है घर में, इन्वर्टर बैटरी, उसमें जो लिक्विड होता है, जो बैटरी में हमारा एक लिक्विड डला हुआ होता है, उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइट। उससे, उसमें current कैसे फ्लो होता है? Positively charged, positively charged ion, जिसे हम बोलते हैं कैटाइंस, और निगेटिवली चार्ज्ड आइंस के वजह से, जिसे हम बोलते हैं एनाइंस, इसकी वजह से current फ्लो होता है। अब हमें current, हमें देखना है कि कितना current फ्लो होगा। तो हम क्या करते हैं, हमने ये वाला, हमने ये वाला फॉर्मूला हमें पता है, I is equals to Q upon T. Charge हमें पता है एन ई होता है, चार्ज हमारे पास क्या होता है N E, where N is the number of electron, और ये होता है इलेक्ट्रॉन मास का। ई हमारे पास होता है एन नंबर हो गया, अगर हमने एक नंबर लिया, इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, one upon one point three six into ten to the power minus nineteen. Time क्या हो गया, वन। तो हमारे पास current की वैल्यू क्या आई, six point two five into ten to the power eighteen electrons. मतलब हमारा current तब फ्लो होगा जब इतने इलेक्ट्रॉन्स हमारे एक सेकंड में पास होंगे किसी भी कंडक्टिंग मटेरियल में, किसी भी कंडक्टर में, तो हमारा current फ्लो होगा। अब दोस्तों current क्या होती है, हमारी स्केलर क्वांटिटी होती है। कलर हमारी स्केलर क्वांटिटी होती है। Current की डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन के अपोजिट होती है। अगर इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहे हैं तो current हमारा इधर मूव करेगा, अगर इलेक्ट्रॉन हमारे इधर मूव कर रहे हैं तो current हमारा इधर मूव करेगा। अगर हम इलेक्ट्रोलाइट की बात करें, अगर हम इलेक्ट्रोलाइट की बात करें तो हमारा current क्या फ्लो होगा, N one Q one plus N two Q two upon T. जहाँ एन वन क्या है, कैटाइन है, क्यू वन क्या है, चार्ज है जो एक डायरेक्शन में मूव हो रहा है, एन टू हमारा क्या है, एनाइन है, ए क्यू टू क्या है हमारा जो चार्ज है अपोजिट डायरेक्शन में जो मूव हो रहा है, टी क्या है हमारा टाइम। ये जितना भी ये सब current के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन थी इस वीडियो के माध्यम से मैंने देने की कोशिश की है। उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आई होगी। Thank you.